नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के hpexamaffairs में। आज जो है हम HPPSC का Paper-1 करने वाले हैं। ये जो एग्जाम है 9 मई 2024 को हुआ है। कौन सा एग्जाम है? Assistant librarian का। तो इस पेपर की जो पीडीएफ है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, पहले इसे डाउनलोड करना, खुद अटेम्प्ट करना एक एक क्वेश्चन, उसके बाद जो है वीडियो को देखना। वीडियो में मैं आपके साथ सारे आंसर डिस्कस करूंगा। तो अगर आप HPPSC के थ्रू जो है कोई भी class-3 का एग्जाम दो, चाहे assistant mining inspector, mining inspector, JE, कोई भी class-3 का एग्जाम है तो Paper-1 तो आपको देना पड़ेगा और उसे क्वालिफाई करना पड़ेगा, तभी पेपर 2 चेक होगा। और Paper-1 काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट डाल रहे हैं, 70 से 80% बच्चे जो है Paper-1 क्वालिफाई नहीं कर पा रहे, क्योंकि कुछ ऐसे क्वेश्चन भी डाल रहे हैं जो आपको नेट पे सर्च करने से भी नहीं मिलेंगे। तो अच्छे क्वेश्चन नहीं, बहुत हार्ड क्वेश्चन डाले जा रहे हैं और जो है अच्छी तैयारी वाला बच्चा भी इस पेपर को ना निकाल पाए, ऐसा ये पेपर बनाने की कोशिश कर रहे हैं। तो आपको बोल रहा हूँ 70 से 80% बच्चे जो है Paper-1 क्वालिफाई नहीं कर पा रहे, तभी जो है आपको Paper-1 जैसे जैसे होते जा रहे हैं मैं यूट्यूब में करा रहा हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, जितने भी आपके Paper-1 होते जाएंगे आपको जो है मैं यूट्यूब में कराऊंगा, पीडीएफ तक दूंगा। जैसे इस पेपर की पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में डालिए, खुद अटेम्प्ट कीजिए, देखिए कितने क्वेश्चन ठीक कर पा रहे हो नहीं कर पा रहे हो। बाकी वीडियो में मैं आपके सारे आंसर जो है डिस्कस करूंगा। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, consider the following about Himachal Pradesh. अब हिमाचल प्रदेश के ऊपर यहाँ पर चार स्टेटमेंट्स दी है, आपको बतानी है कौन सी स्टेटमेंट यहाँ सही है। तो पढ़ लेते हैं। The Unaso lake is in Lahaul Spiti district. तो हाँ, उनासो लेक जो है ये आपकी लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में है। फिर बोल रहा है the international border starts at Parecho in Shimla district. तो शिमला डिस्ट्रिक्ट तो किसी इंटरनेशनल बाउंड्री को टच करती नहीं, जो किन्नौर है और लाहौल स्पीति है वो तिब्बत को टच करता है, तिब्बत चाइना का पार्ट है। तो शिमला तो आपका जो है किसी भी बाउंड्री को टच नहीं कर रहा, तिब्बत के साथ कहीं पर भी नहीं लग रहा, तो यहाँ पर इंटरनेशनल बाउंड्री कहाँ से स्टार्ट हो सकती है? तो ये आपकी स्टेटमेंट जो है गलत है। थर्ड देखिए, the earliest capital of Kullu was in Sultanpur. तो सुल्तानपुर क्या कुल्लू की पहली राजधानी थी? अब आप डिस्ट्रिक्ट वाइज हिस्ट्री पढ़ोगे, उसमें कुल्लू की हिस्ट्री पढ़ोगे तो पढ़ोगे कि हाँ जगतसुख पहली कैपिटल थी, फिर नगर बनी, फिर जो है सुल्तानपुर बनी। तो ये आपका थर्ड स्टेटमेंट भी यहाँ पर गलत हो जाएगी। फोर्थ देखिए, the founder of Bhuti weavers cooperative society in Kullu district was Vedram Thakur. तो जो ये भूटी वीवर्स कोऑपरेटिव सोसाइटी है इसके फाउंडर कौन है? वेदराम ठाकुर है। हाँ जी, यही इसके जो है फाउंडर हैं। तो फर्स्ट और फोर्थ स्टेटमेंट यहाँ पर जो है सही है। तो मैंने आपको जो है पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में दे दी है, कृपया करके उसे डाउनलोड कीजिए, पहले खुद अटेम्प्ट कीजिए पेपर को। अगर आपका कोई भी एग्जाम है, मान लीजिए पीजीटी के एग्जाम है, किसी भी एग्जाम की तैयारी करो तो Paper-1 तो आपको देना ही है। तो आपको एक आइडिया लग जाएगा कि किस लेवल के क्वेश्चन आ रहे हैं, आपकी तैयारी कैसी है। तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा पीडीएफ का। बाकी आंसर हम डिस्कस कर रहे हैं, तो यहाँ पर ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। 15 क्वेश्चन आप सभी को पता है हिमाचल जीके के आपसे पूछे जाएंगे। तो देखते हैं कैसे क्वेश्चन पूछे गए हिमाचल जीके के। Which of the following is not tributary of Sutlej river. तो निम्नलिखित में से कौन सी सतलुज की सहायक नदी नहीं है? तो तीन तो होगी और एक नहीं है, स्पीति, बसपा, सोलंग और रोपा। अब देखिए यहाँ पर सोलंग, सोलंग पढ़ोगे तो आपको याद आ जाएगा ये ब्यास की सहायक नदी है, ठीक है। सोलंग, सोलंग नाला भी पढ़ा होगा आपने, कुल्लू में है, तो ये क्या है, ब्यास की सहायक नदी है, ठीक है। सोलंग जो है ये ब्यास की सहायक नदी है, बाकी तीनों जो है यहाँ पर सतलुज की है। तो सेकंड का राइट आंसर यहाँ पर जो सी सोलंग दे रखा है ये सतलुज की ट्रिब्यूटरी यानी सहायक नदी नहीं है।
सेकंड का राइट आंसर ऑप्शन सी है। चलिए इस क्वेश्चन को तो कर सकते थे। अब देखते हैं यहाँ पर नीचे जो है हमारे ऐप का लिंक दे रखा है, वहाँ पर मैंने HPPSC Paper-1 के मॉक टेस्ट डाल रखे हैं, ठीक है। कोर्स बना रखा है पूरा 299 का जो है ये आपका कोर्स है, यहाँ पर 10 मॉक टेस्ट मिलेंगे और एकदम मुश्किल क्वेश्चन डालें, आपको पता है एग्जामिनर काफ़ी मुश्किल क्वेश्चन इस बार डाल रहा है, तो मैंने बहुत ही मुश्किल जो है टेस्ट सीरीज आपके लिए बनाई है। स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन डालें ताकि जो है आप ईजिली आंसर को नहीं कर पाओ, ठीक है। तो उस टेस्ट सीरीज को अगर आपको चेकआउट करना होगा तो आप नीचे हमारे ऐप को डाउनलोड कीजिए, वहाँ पर HPPSC Paper-1 mock test name से आपको जो है टेस्ट सीरीज मिल जाएगी। और उसमें जो है प्रीवियस पेपर तक आपको दे रहा हूँ, जैसे PGT Hindi, PGT physics, veterinary officer के जो है पेपर हो गए Paper-1, तो वो भी आपको जो है उसमें साथ में दे रहा हूँ मॉक टेस्ट के। तो जैसे जैसे पेपर होते जा रहे हैं ये वाला पेपर भी आपको जो है हमारे मॉक टेस्ट के कोर्स में मिल जाएगा। तो नीचे ऐप का लिंक दिया, ऐप को डाउनलोड करना। अगर नहीं समझ आ रहा तो ऐसा करना, इस नंबर पर मुझे WhatsApp करना, मैं आपको डिटेल्स दे दूंगा टेस्ट सीरीज कोर्स की, seven zero one eight one eight six five six one पे। चलिए क्वेश्चन देखते हैं। थर्ड है, among the following which district of Himachal Pradesh has the lowest number of tourist guide. तो निम्न में से हिमाचल प्रदेश के किस जिले में जो टूरिस्ट गाइडों की संख्या है वो सबसे कम है? तो चार डिस्ट्रिक्ट बताइए, यहाँ पर जो है आपको बताना है टूरिस्ट गाइड सबसे कम कहाँ पर है। तो देखिए हमीरपुर, बिलासपुर, किन्नौर या लाहौल स्पीति। तो थर्ड का राइट आंसर क्या है? थर्ड का राइट आंसर है वो है हमीरपुर। तो हमीरपुर में जो टूरिस्ट गाइड हैं उनकी संख्या जो है आपकी और डिस्ट्रिक्ट से कम है। तो लाहौल स्पीति में भी आपको पता है टूरिस्ट प्लेसेस बहुत ज़्यादा है, घूमने की घूम जगह बहुत सारी है। किन्नौर में भी, बिलासपुर में भी, जैसे बिलासपुर को सरदार कलूर भी कहते थे, वहाँ फोर्ट्स भी आपको मिल जाएंगे। मगर हमीरपुर में जो है इतनी जगहें नहीं है, इस वजह से वहाँ पर टूरिस्ट गाइड्स की जो संख्या है वो भी कम है। तो थर्ड का राइट आंसर ऑप्शन ए है। फोर्थ देखिए, which district of Himachal Pradesh has the highest density of population as per the census 2011। तो 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश के किस जिले में जनसंख्या का घनत्व सबसे अधिक है? अब आप सबने पढ़ा है कि सबसे अधिक जो है डेंसिटी कहाँ पर है, पॉपुलेशन डेंसिटी कहाँ है, वो हमीरपुर में है, ठीक है। 406 की जो पॉपुलेशन डेंसिटी है वो है हमीरपुर में। अब देखिए हमीरपुर ऑप्शन में भी नहीं दे रखा, तो पेपर को जानबूझ के डिफिकल्ट बनाया ताकि आप इजीली आंसर नहीं कर पाओ। देखिए यहाँ ऑप्शन है सिरमौर, मंडी, कुल्लू, शिमला। तो आपको हर एक डिस्ट्रिक्ट की जो है पॉपुलेशन डेंसिटी पता होनी चाहिए और ये काफ़ी डिफिकल्ट होता है, हर डिस्ट्रिक्ट के कोई याद नहीं रखता कि यहाँ कितनी पॉपुलेशन डेंसिटी है, तो ईजिली कोई भी इस क्वेश्चन को नहीं कर सकता। यहाँ पर राइट आंसर क्या है, मंडी जो है राइट आंसर है। मंडी में जो पॉपुलेशन डेंसिटी है वो 253 है। सिरमौर की बात करें, सिरमौर में कितनी है, 188 जो है सिरमौर में है। कुल्लू में कितनी है, कुल्लू में 79 है। शिमला में कितनी है, शिमला में 159 है। तो देखिए हर एक डिस्ट्रिक्ट की जो पॉपुलेशन डेंसिटी है वो कोई भी याद नहीं रखता। तो यहाँ पर देखिए हमीरपुर अगर बोलता तो इजीली कर सकते हैं कि हमीरपुर पता है सबसे ज़्यादा पता होता है, सबसे कम पता होता है, बीच के डिस्ट्रिक्ट का कोई नहीं देखता। तो यहाँ मंडी जो था वो राइट आंसर था। फोर्थ का राइट आंसर क्या है, इन चारों में मंडी की जो पॉपुलेशन डेंसिटी है वो सबसे ज़्यादा है। पॉपुलेशन डेंसिटी किसी को नहीं पता होगा तो मैं बताता हूँ, जैसे एक किलोमीटर का एरिया तो उसमें कितने लोग हैं, ठीक है, तो उसे पॉपुलेशन डेंसिटी बोलते हैं। तो एक किलोमीटर का अगर एरिया होगा मंडी में तो वहाँ पर कितने लोग मिलेंगे, वहाँ पर 253 लोग मिल जाएंगे। हमीरपुर में सबसे ज़्यादा है पॉपुलेशन डेंसिटी 406 की है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फिफ्थ क्या है, the Indo Norway trout fish farm is in the district of Himachal Pradesh. चलिए ये क्वेश्चन कर सकते थे, इंडो नॉर्वे जो ट्राउट मछली फार्म है ये कहाँ पर है, ठीक है।
जो इकोनॉमिक सर्वे था वहाँ पर भी जो है इसका जिक्र था। ये कहाँ पर है? कुल्लू में, ठीक है, कुल्लू के पतली कुल में। तो इंडो जर्मन जो ये ट्राउट फिश फार्म है ये कहाँ पर है? इंडो नॉर्वे, ठीक है, Indo Norway trout fish farm का है, ये जो है कुल्लू में है, कुल्लू के पतली कुल में। चलिए इस क्वेश्चन को कर सकते थे। फिफ्थ का राइट आंसर ऑप्शन डी है। सिक्स देखिए, the overall rank of Mandi district of Himachal Pradesh in district good governance index 2021। तो यहाँ पर देखिए, अब गुड गवर्नेंस इंडेक्स था 2021 का, उसमें मंडी डिस्ट्रिक्ट की रैंक पूछ रहे हैं। अगर ये भी पूछते कि हाँ फर्स्ट रैंक किसकी थी, तो चलिए कांगड़ा, उस समय करंट अफेयर में पढ़ा होगा कि हाँ कांगड़ा की फर्स्ट थी। अब मंडी की पूछ रहे हैं, अब हर एक डिस्ट्रिक्ट की कौन याद रखता है? बारह डिस्ट्रिक्ट हैं हिमाचल प्रदेश में, तो सबकी थोड़ी याद रखोगे कि हाँ मंडी कौन से में, कुल्लू कौन से में, ऊना कौन से में। तो यहाँ पर सिक्स का राइट आंसर क्या है? सिक्स का जो राइट आंसर है वो है फिफ्थ। तो मंडी की जो पोजीशन थी डिस्ट्रिक्ट गुड गवर्नेंस इंडेक्स 2021 में वो फिफ्थ थी। तो काफ़ी डिफिकल्ट क्वेश्चन है, इजीली कोई भी नहीं कर सकता। अगर तुक्का लगाओगे तो नेगेटिव मार्किंग भी है, आपको पता है, तो ऐसा नहीं कि सारे क्वेश्चन यहाँ पर करने की कोशिश करनी है। सेवन देखिए, identify from the following the correct percentage of unemployment rate of males and females in 2019-20 in Himachal Pradesh. अब यहाँ पर मेल और फीमेल की जो है अनएम्प्लॉयमेंट रेट बताना है। अब देखिए कब का पूछा है, 2019-20 का, भैया 21, 22, 23, 24 चल पड़ा है, तो इतने साल पहले का पूछने का कोई तुक बनता है? तो ये बस ये है कि डिफिकल्ट बनाना है कि हाँ तुम पास ना कर पाओ ईजिली। तो यहाँ सेवन का राइट आंसर क्या है, सेवन का डायरेक्टली राइट आंसर बताता हूँ। जो मेल का था वो फोर पॉइंट वन परसेंट था और फीमेल का नाइन पॉइंट सेवन परसेंट था, जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट था दो हज़ार उन्नीस बीस में। तो काफ़ी डिफिकल्ट जो है क्वेश्चन डाले गए हैं, अगर कोई एच एस की तैयारी कर रहा होगा तो वो भी यहाँ पर जो है लड़खड़ा सकता है। एट देखिए, of the following which of the financial year witness the lowest production of fruits in Himachal Pradesh. तो निम्न में से किस वित्तीय वर्ष में हिमाचल प्रदेश में फलों का सबसे कम उत्पादन देखा गया? तो यहाँ पर देखिए सबसे कम जो है फ्रूट प्रोडक्शन कौन से ईयर में देखा जाएगा, जहाँ पर कोरोना था, ठीक है, कोरोना टाइम में आपको पता है लॉकडाउन लग गया था, तो इस वजह से जो है इकोनॉमी को काफ़ी ज़्यादा असर पड़ा था। तो कब की बात होगी, बीस इक्कीस की, ठीक है। तो यहाँ पर बीस इक्कीस आप थोड़ा सा जनरल सेंस भी यूज़ करोगे तब भी इसको थोड़ा कर सकते थे, ठीक है। तो यहाँ पर पूछा है फ्रूट प्रोडक्शन सबसे कम कौन सी ईयर में हुई थी, तो बीस इक्कीस में। एट्थ का राइट आंसर क्या है, एट्थ का राइट आंसर ऑप्शन बी है। नाइन देखते हैं, a worker from Mandi district Himachal Pradesh who was trapped among other workers in Uttarakhand tunnel recently was named. तो जिला मंडी हिमाचल प्रदेश के एक श्रमिक जो हाल ही में उत्तराखंड सुरंग में अन्य श्रमिकों के साथ जो है फंस गया था। तो आपको पता है उत्तराखंड में एक टनल थी, वहाँ पर जो है इकतालीस मजदूर फंस गए थे, ठीक है। वहाँ पर जो है टनल टूट गई थी, तो उस वजह से जो है इकतालीस मजदूर जो है फंस गए थे। तो हिमाचल का भी एक था, तो हिमाचल का कौन था उसका नाम पूछा गया, तो उस समय जो है न्यूज़ में भी काफ़ी चला हुआ था, तो वो कौन था, विशाल कुमार, ठीक है, मंडी का रहने वाला था विशाल कुमार, और ये भी वहाँ पर जो है फंस गया था, बाद में जो है रेस्क्यू हो गया था उन इकतालीस जो मजदूर थे, तो उनमें एक विशाल कुमार भी था। तो नाइन्थ का राइट आंसर क्या है, नाइन्थ का राइट आंसर ऑप्शन डी है, ठीक है, नाइन्थ का राइट आंसर ऑप्शन डी है। तो ये थोड़ा आपका न्यूज़ से रिलेटेड क्वेश्चन डाल रखा है। टेन देखिए, of the following which was the correct number of homeopathy dispensaries in Himachal Pradesh in 2022-23। तो यहाँ पर पूछ रहा है हिमाचल प्रदेश में होम्योपैथी डिस्पेंसरी जो थी वो 2022-23 में कितनी थी। अब ये किस में मिलेगा आपको क्वेश्चन, ये मिलेगा आपको इकोनॉमिक सर्वे में। तो इकोनॉमिक सर्वे में भी ऐसा नहीं, काफ़ी डीप क्वेश्चन पूछ रहे हैं, ठीक है, पूरा ही पढ़ना पड़ेगा, चाहे कहीं से भी आप पढ़ने की कोशिश करो, वहाँ पर जो है डाटा बहुत एक्यूरेट पूछा जा रहा है। देखिए होम्योपैथी डिस्पेंसरी, तो ये इतना एक्यूरेट डाटा कि 22-23 में कितनी थी। अब 23-24 का भी इकोनॉमिक सर्वे आ गया, मगर इन्होंने 22-23 का पूछा है। तो टेंथ का राइट आंसर क्या है? टेंथ का राइट आंसर ऑप्शन ए है। तो पूरा इकोनॉमिक सर्वे आपको खुद पढ़ना पड़ेगा, एक एक पॉइंट के जो है नोट्स बनाने पड़ेंगे, ठीक है, क्योंकि इकोनॉमिक सर्वे से भी यहाँ पर जो है क्वेश्चन आ रहे हैं और बाईस तेईस से ज़्यादा आ रहे हैं, ठीक है। अभी जो लेटेस्ट तेईस चौबीस का है वहाँ से जो है क्वेश्चन ये नहीं डाल रहे हैं। इलेवन देखिए, what does the Himachal Pradesh Panchayat Raj Act 1968 say about the Nyaya Panchayat. तो यहाँ पर देखिए जो हिमाचल प्रदेश का पंचायती राज एक्ट था 1968 का, उसमें बोला है न्याय पंचायत के बारे में क्या कह, कहा गया है उसमें, ठीक है। तो क्या कहा गया है, तो सीधा आपको राइट आंसर बताओ। It says that it its panches should be elected by the gram panchayat out of its own panches, ठीक है। यह कहता है कि इसके पंचों को ग्राम पंचायत द्वारा अपने स्वयं के पंचों में से चुना जाना चाहिए। तो यहाँ पर ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है इलेवंथ का। ट्वेल्व देखिए, of the following which one of the following women member of the state assembly of Himachal Pradesh was appointed the cabinet minister for the first time. तो यहाँ पर क्या बोल रहा है कि कौन सी जो है स्टेट असेंबली की वुमेन मेंबर थी, ठीक है। जैसे एमएलए होते हैं, 68 सीटें ना हिमाचल प्रदेश में, तो उनमें जो है एक एमएलए होगी वुमेन, ठीक है, जिसे जो है कैबिनेट मिनिस्टर बनाया गया फर्स्ट टाइम। तो वो कौन थी? आशा कुमारी, सरला शर्मा, विप्लव ठाकुर या अनीता वर्मा। तो ट्वेल्थ का राइट आंसर क्या है? ट्वेल्थ का जो राइट आंसर है वो है आशा कुमारी। तो आशा कुमारी जो है ये डलहौजी से इन्होंने इलेक्शन लड़ा था और वहाँ से जो है जीती भी थी, तो ये एमएलए बनी थी। जैसे सिक्सटी एट सीट है वहाँ से एक जो है इनको मिल गई, ठीक है, डलहौजी वाली। फिर बाद में जाके इन्हें क्या बनाते हैं, एजुकेशन मिनिस्टर बना दिया जाता है, ठीक है। कैबिनेट मिनिस्टर होता है, जैसे फॉरेस्ट मिनिस्टर हो गया, एजुकेशन मिनिस्टर हो गया, तो वैसे जो है क्या बनाया गया था इन्हें, एजुकेशन मिनिस्टर बनाया गया था पहली बार। तो ट्वेल्थ का राइट आंसर ऑप्शन ए है। थर्टीन देखिए, the Hattu Mata temple is located in which of the following district of Himachal Pradesh. अब हट्टू पीक, एक बार एग्जाम में क्लर्क में क्वेश्चन भी आता है, हट्टू पीक का है शिमला में, ठीक है। तो हट्टू माता टेम्पल भी कहाँ है, ये शिमला में है। तो थर्टीन का राइट आंसर ऑप्शन सी है। तो इस क्वेश्चन को कर सकते थे, हट्टू माता टेम्पल कहाँ है, ये शिमला डिस्ट्रिक्ट में है। फोर्टीन क्या है, in which of the following district under the Himachal Pradesh skills development project the technical education development has not launched a drone technician programme in government industrial training institute up to 2022। तो कह रहा है 2022 तक जो आईटीआई है उसमें जो है ड्रोन टेक्नीशियन प्रोग्राम जो है लॉन्च नहीं किया गया था। कौन सी इनमें से आईटीआई, ठीक है, गवर्नमेंट आईटीआई में सोलन, हमीरपुर, कुल्लू या मंडी। तो आपको बताना कौन सी डिस्ट्रिक्ट में जो है लॉन्च नहीं हुआ था। तो फोर्टीन का राइट आंसर क्या है, हमीरपुर, ठीक है। हमीरपुर की जो आईटीआई थी उनमें जो है ड्रोन टेक्नीशियन प्रोग्राम जो है 2022 तक लॉन्च नहीं हुआ था, ठीक है। In which of the following district under the Himachal Pradesh skill development project the technical education development has not launched a drone technician programme. तो हमीरपुर की जो आईटीआई थी वहां पर जो है ड्रोन टेक्नीशियन प्रोग्राम जो है 2022 तक लॉन्च नहीं हुआ था। तो काफी डिफिकल्ट क्वेश्चन है, ऐसे इजीली हर कोई इसे नहीं कर सकता।
15 देखिए, of the following sports person of Himachal Pradesh who is recommended for Arjuna award. अब ये मैंने करंट अफेयर आपको कराया था, वहाँ पर बताया था अर्जुना अवार्ड किसको मिला, रितु नेगी, ठीक है। रितु नेगी को ऑप्शन पढ़ने की जरूरत भी नहीं है। तो रितु नेगी जो है इन्हें जो है क्या मिला, अर्जुना अवार्ड मिला। अब ये क्या थी, ये वुमेन्स कबड्डी टीम की कैप्टन है, सिरमौर की रहने वाली। ये सारी चीज़ें जो है मैंने करंट अफेयर करा रखे हैं, चैनल में जो है करंट अफेयर की प्लेलिस्ट बनी है हिमाचल करंट अफेयर, ठीक है। तो वहाँ पर जो है मंथली जनवरी फरवरी ऐसे आपको करंट अफेयर कराता हूँ, तो वही आपका जो है करंट अफेयर का डेटो क्वेश्चन है कि अर्जुना अवार्ड जो है किसको रिकमेंड किया गया, किसको मिला, रितु नेगी को जो है मिला है। अब अगर आपको HPPSC का Complete Study Material लेना होगा तो बस इस नंबर पे मुझे WhatsApp कर देना, seven zero one eight one eight six five six one पे लिख देना Complete Study Material या study material for HPPSC Paper-1। मैं आपको डिटेल्स दे दूंगा। आपको जो है 10 लेटेस्ट पैटर्न में मॉक टेस्ट मिलेंगे, जो प्रीवियस ईयर पेपर आपके हो रहे हैं, जैसे अभी, अ, फिजिक्स का हो गया है, हिंदी का हो गया, वेटनरी ऑफिसर हो गया है, ये सारे जो है आपको Paper-1 मिल जाएंगे। हिमाचल जी के आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में, और एमसीक्यू भी जो है आपको स्टेटमेंट वाइज, वाइज मिलेंगे। एक साल का करंट अफेयर मिलेगा, इंडियन जीके मिलेगा, हिंदी इंग्लिश हर एक चीज़ जो है मैंने कवर कर रखी है, ठीक है। तो किसी को स्टडी मटेरियल लेना होगा तो इस नंबर पर जो है WhatsApp कर सकता है। नेक्स्ट देखते हैं 16, which of the following of India is not match correctly with its state. अब यहाँ जो है इंडियन जीके के क्वेश्चन आ गए हैं, ठीक है। इंडियन जीके प्लस करंट अफेयर रहेगा 15 जो आपका रहता है। तो यहाँ पर which of the following of India is not match correctly with its state, तो यहाँ आपको, आपको बताना है निम्न से कौन सा भारत का अपने राज्य के साथ सही ढंग से नहीं मिला है। तो लिंगराज टेम्पल का है, लिंगराज टेम्पल ये उड़ीसा में है, कन्हेरी केव्स का है ये महाराष्ट्र में है, मीनाक्षी टेम्पल क्या है तमिलनाडु में है, जो उदयगिरी एंड खंडगिरी केव्स है ये मध्य प्रदेश में नहीं बल्कि कहाँ है उड़ीसा में है, ठीक है, उड़ीसा में है। तो यहाँ जो है आपका ऑप्शन सी जो है ये गलत मैच किया गया है, बाकी तीनों यहाँ पर ठीक किए गए थे। 17 देखते हैं, Identify from the following states union territory of India which had highest revenue deficit in 2020-21। अब देखिए यहाँ पूछ रहा हाईएस्ट रेवेन्यू डेफिसिट, वो भी 2020-21 में, ठीक है, किस में था, किस राज्य में था, ठीक है, अधिक राजस्व घाटा, तो वो यूपी में था, ठीक है। तो काफ़ी डिफिकल्ट जो है क्वेश्चन डाले गए हैं। अब 2020-21 का तो कोई तुक बनता नहीं कि हाँ इतना पुराना आप पूछ रहे हो, तो 17 का राइट आंसर ऑप्शन ए है, तो जानबूझ के जो है डिफिकल्ट बनाया गया है। 18 देखिए, which of the following author was quoted by Manmohan Singh while presenting the historic budget of India in 1991। तो 1991 में जब भारत का ऐतिहासिक बजट जो है पेश किया था किसने, मनमोहन सिंह ने, तो उस समय किस लेखक को जो है उन्होंने कोटेड यानी उन, उनके बारे में जो है बोला था, तो कौन से लेखक के बारे में बोला था, विलियम शेक्सपियर, अरिस्टोटल या महात्मा या विक्टर हुगो। तो विक्टर हुगो के बारे में जो है मनमोहन सिंह ने अपने 1991 के बजट में बोला था। तो ऑप्शन डी का राइट आंसर, ऑप्शन 18 का राइट आंसर ऑप्शन डी है। 19 देखिए, identify from the following whose nomination is in Dronacharya life time category award 2023 in golf as coach. तो आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सा था जिसको जो है नॉमिनेट किया गया था Dronacharya life time category award 2023 के लिए इन गोल्फ, ठीक है। तो कोचेज का जो सबसे हाईएस्ट अवार्ड होता है द्रोणाचार्य अवार्ड ही होता है। तो किसको नॉमिनेट किया गया था, यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है कोच जसकिरत सिंह ग्रेवाल, ठीक है। तो ये गोल्फ कोच है, तो इन्हें जो है नॉमिनेट किया गया था Dronacharya life time category award के लिए, कोच जसकिरत सिंह ग्रेवाल। 19 का राइट आंसर ऑप्शन बी है।
चलिए 20 देखते हैं। Choose from the following percentage of votes with which the BJP got in the Rajasthan state assembly election 2023। तो निम्नलिखित प्रतिशत वोटों में से आपको बताना है कि जो राजस्थान स्टेट असेंबली इलेक्शन हुए थे 2023 में, उसमें भाजपा को कितने प्रतिशत जो है वोट मिले थे। तो कितने मिले थे? 42% जो है वोट मिले थे। तो ये आपका करंट अफेयर का क्वेश्चन कह सकते हैं। तो राजस्थान स्टेट असेंबली इलेक्शन हुए थे उसमें जो है 42% वोट जो है बीजेपी को मिले थे। 21 देखिए, which of the following amendment of Indian Constitution amended the 8th schedule of the Constitution to include Bodo, Santali, Dogri and Maithili as official language। तो ये इजी क्वेश्चन है जो यहाँ पर आपको अमेंडमेंट बतानी है, ठीक है। 8 शेड्यूल में की गई थी, जिससे जो है ये आपकी चार लैंग्वेजेस और इंक्लूड की गई थी, बोडो, सांथली, डोगरी, मैथिली, ठीक है। पॉलिटी में आपने पढ़ा होगा। तो नाइन्टी सेकेंड अमेंडमेंट, ठीक है, नाइनटीन सेकेंड अमेंडमेंट 2003 में हुई थी और इससे जो है ये चार लैंग्वेजेस जो है 8 शेड्यूल में ऐड की गई थी। तो ये आपका ईजी था, इस क्वेश्चन को कर सकते थे। 21 का राइट आंसर ऑप्शन सी है। 22 देखते हैं, which of the following books is not match correctly with its author. तो यहाँ पर जो है आपको बताना है कौन सी बुक जो है अपने ऑथर के साथ सही मैच नहीं की गई है। तो नील दर्पण तो सबको पता है, देशबंधु मित्रा, हाँ यही ऑथर थे। फिर rebel against the Raj Preeti Singh दिया है, the village by the sea Anita Desai दिया है, the circle of reason Amitav Ghosh. तो यहाँ पर आपका जो है प्रीति देसाई नहीं होगा, ठीक है। रेबल अगेंस्ट द राज, ठीक है, रेबल्स अगेंस्ट द राज ये किसने लिखी है? ये लिखी थी रामचंद्र गुहा ने। तो रामचंद्र गुहा ने लिखी है, प्रीति सिंह ने नहीं लिखी है। तो यहाँ पर ये जो है आपकी गलत मैच की गई है। नेक्स्ट देखते हैं 23, which of the following is correct about the state of Haryana. अब हरियाणा के बारे में आपको बताना है यहाँ पर जो है क्या चीज़ सही दी गई है। तो हरियाणा के बारे में क्या सही दिया गया है, पहला जो है यही सही है, ठीक है। Its geographical area is 1.4% of the geographical area of India. बाकी जो सारी यहाँ पर चीज़ें दी गई है ये सब गलत है, ठीक है। तो अब इतना डीप में पूछा है, अब यहाँ पर बताइए हमें क्या पता होगा कि हरियाणा जो है 1.4% है इंडिया के ज्योग्राफिकल एरिया का। तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन डालेगा तुक भी नहीं बनता कि सही कर सके कोई कि हाँ। अब यहाँ पर देखिए इतना डीप में पूछ रखा है कि हरियाणा, ऐसे तो कल कोई बोलेंगे तेलंगाना जो है कितना परसेंट है इंडिया का, तो वहाँ पर स्टेटमेंट दे देंगे वो सही है। तो इतना जो है डीप में कोई भी नहीं पढ़ता, चाहे आईएएस की तैयारी भी कर रहा होगा वो भी बंदा ऐसा क्वेश्चन नहीं पढ़ सकता। तो देखिए 23 का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अब नेक्स्ट देखते हैं, काफ़ी डिफिकल्ट बनाने के लिए कोशिश की है, बस पास कर सको इतना ही बहुत है, ठीक है। ये आप बोलो कि हाँ ज़्यादा नंबर, तो ज़्यादा नंबर कोई भी नहीं ला सकता, पास करना भी काफ़ी टफ है इसको। 24 देखिए, identify the former Soviet republic where the rose revolution was organised for a change of power from the following. अब आपको बताना है यहाँ पर कौन सा जो है सोवियत रिपब्लिक के अंडर था जिसमें जो है रोज़ रेवोल्यूशन हुआ था, ताकि जो वहाँ का पावर है उसे जो है तख्ता पलट किया जा सके, मतलब सोवियत रिपब्लिक से जो है वो रिपब्लिक हो सके, सोवियत उससे जो है अलग हो सके, ठीक है। पहले सोवियत का जो है राज था, जैसे आपको पता है सोवियत रिपब्लिक था, इतने सारे जो है देश उसके अंडर थे, बाद में वो फिर बाद में अलग अलग हो जाते हैं, ठीक है। तो बाद में रशिया बन जाता है, बाकी जो इधर उधर है वो छोटे छोटे अलग अलग कंट्री बन जाती है। तो रोज़ रेवोल्यूशन क्या हुआ था, 24 का जो राइट आंसर है वो है जॉर्जिया में, ठीक है, 2003 में हुआ था। तो यहाँ पर 2003 में रोज़ रेवोल्यूशन हुआ था। ये क्या है आपका, ये जैसे नॉन वायलेंस वाला जो है आपका यहाँ पर रेवोल्यूशन था, ठीक है।
तो नॉन वायलेंस टाइप का था और ये जो है इसमें फिर बाद में अलग कंट्री बन जाता है, ठीक है, सोवियत यूनियन से अलग हो जाता है। तो 24 का राइट आंसर ऑप्शन डी जॉर्जिया है। 25 देखिए, identify from the following which metal is most abundant in earth crust. तो ये क्वेश्चन भी कर सकते थे, जो अर्थ की क्रस्ट है, ठीक है, आपको पता है एक कोर होती है, एक मेंटले होती है, एक क्रस्ट होती है। तो एक कोर है, कोर में क्या होता है, कोर में निफे होता है, ठीक है, निकल और आयरन। फिर यहाँ पर जो आपका मेंटली होता है, यहाँ पर सी आर सीमा होता है, ठीक है, सीमा मतलब सिलिकॉन और मैग्नीशियम। और जो क्रस्ट होता है वहाँ क्या होता है, सियाल होता है, सिलिकॉन और एल्यूमिनियम। तो एल्यूमिनियम जो है आपका यहाँ पर अबंडेंट मात्रा में है, ठीक है, बहुत ज़्यादा मात्रा में जो है आपका एल्यूमिनियम पाया जाता है क्रस्ट पे। तो निम्न से आपको बताना है पृथ्वी की जो आपकी यहाँ पर क्रस्ट है वहाँ पर कौन सा धातु प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, तो वो एल्यूमिनियम है, ठीक है। सियाल, सीमा और नीफे, ऐसे इसको जो है याद रखते हैं। तो 25 का आंसर ऑप्शन ए है। ये साइंस का क्वेश्चन डाल रखा है, साइंस का जो है एक ही क्वेश्चन आ रहा है, ठीक है। 15 जो है इंडियन जीके के, तो उसमें करंट अफेयर भी थोड़ा होगा, 3-4 क्वेश्चन करंट अफेयर के और एक साइंस का ये जरूर डाल रहे हैं। 26 देखिए, which state supreme court of the USA in 2023 has made Donald Trump ex president ineligible for seeking election. तो यहाँ पर आपसे पूछा रहा है कि यूएसए की कौन सी स्टेट थी जिसने डोनाल्ड ट्रंप को जो है इनएलिजिबल डिक्लेयर किया था कि वो वापस इलेक्शन नहीं लड़ सकते हैं, तो किसने किया था, कोलोराडो ने किया था, ठीक है। 26 का राइट आंसर क्या है, 26 का राइट आंसर ऑप्शन सी है। 27 देखते हैं, identify the winner country in Japan open man single badminton 2020 from the following. तो यहाँ पर देखिए Japan open man single badminton 2022 है, इसमें विनर कंट्री का नाम पूछा है तो वो जापान ही है, ठीक है। 2022 का करंट अफेयर है, 2023 भी चलेगा, 2024 का भी मई का महीना चला है, तो देखिए इतना पुराना जो है करंट अफेयर यहाँ पर पूछा गया है। 28 देखिए, identify from the following the international day for the elimination of violence against women. तो ये कब मनाया जाता है, ठीक है, international day for the elimination of violence against women, तो ये कब मनाया जाता है। 28 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी नवंबर 25। तो 25 नवंबर को मनाया जाता है international day for the elimination of violence against women. 29 है, where are the located headquarter of the UN environment programme. तो यहाँ पर क्या बोल रहा है, जो यूएन इन्वायरमेंट प्रोग्राम है इसका हेडक्वार्टर का है, तो इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। ये आपका लूसेंट में भी दे रखा है, इंडियन जीके में मिल जाएगा आपको। यूएन का जो इन्वायरमेंट प्रोग्राम है उसका हेडक्वार्टर कहाँ है, नैरोबी कीनिया में, ठीक है, नैरोबी कीनिया में जो है उसका हेडक्वार्टर है। 30 और लास्ट क्वेश्चन है ये आपका इंडियन जीके वाले पार्ट का, identify from the following the correct rank of USA bank Lehman Brothers which collapsed in August 2008 for the shortage of capital. तो आपको बताना है जो यूएसए बैंक लेहमन ब्रदर्स है इसकी जो है क्या रैंक है, ठीक है। तो फोर्थ लार्जेस्ट बैंक है, सेवन्थ है, सिक्स्थ है या सेकंड है। तो 30 का राइट आंसर क्या है, फोर्थ लार्जेस्ट बैंक है और ये 2008 में जो है कोलैप्स कर गया था क्योंकि इनका कैपिटल जो है वो खत्म हो गया था। तो 30 का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अब देखते हैं हिंदी क्वेश्चन, हिंदी के जो है 10 क्वेश्चन आ रहे हैं। यहाँ पर देखिए अनार मूलतः किस भाषा का शब्द है, तो अनार आपसे पूछा है कौन सी भाषा का है, अरबी का है, फारसी का है, तुर्की का है, पुर्तगाली का है। तो 31 का राइट आंसर फारसी।
अनार जो है ये फारसी का शब्द है। हिंदी ग्रामर भी काफ़ी डिफिकल्ट डाली है, ऐसा नहीं ईजी बोल सकते हैं, बहुत डिफिकल्ट डाले गए कि हाँ हिंदी जिसको अच्छे से आती होगी वो भी थोड़ी देर के लिए लड़खड़ा जाएगा इन क्वेश्चनों में। थर्टी टू देखिए, निम्न में से कौन सा शब्द अज शब्द का अर्थ नहीं है? तो अज का इनमें से कौन सा जो है अर्थ नहीं है, ठीक है, ब्रह्मा, शिव, बकरा या अजवाइन। तो अजवाइन जो है यहाँ पर राइट आंसर होगा, अज का अर्थ अजवाइन नहीं होता। थर्टी थ्री देखते, परहित सरिस धर्म नहीं भाई, पर पीड़ा सम नहीं अदमाई। तो इसमें आपको बताना है इस पंक्ति में अलंकार कौन सा है। तो थर्टी थ्री का राइट आंसर क्या है? उपमा। उपमा इसका जो है राइट आंसर है। हर तरफ गंदगी फैली हुई है, रेखांकित पद में संज्ञा का भेद बताना है, तो कौन सा है? व्यक्तिवाचक है, जातिवाचक है, द्रव्यवाचक है, भाववाचक। तो ये भाववाचक है, ठीक है। हर तरफ गंदगी फैली हुई है तो ये भाववाचक है, ठीक है। कौन सी संज्ञा का भेद है? भाववाचक है। थर्टी फाइव देखिए, निम्न में से वह सब चुनिए जो उपसर्ग की भिन्नता के कारण अन्य सभी विकल्पों से भिन्न है। तो उपसर्ग की भिन्नता के कारण अलग है, वो कौन सा होगा यहाँ पर? वो है स्वावलंबन। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। स्वावलंबन जो है इनसे अलग है बाकी तीनों से। थर्टी सिक्स देखिए, फलदार जो वृक्ष होते हैं उन वो झुकते हैं, ठीक है, फलदार वृक्ष ही झुकते हैं। तो यहाँ पर आपको बताया विशेषण का कौन सा भेद है, परिणामवाचक, गुणवाचक, प्रविशेषण या अनिश्चयवाचक, परिणामवाचक। तो थर्टी सिक्स का राइट आंसर क्या है? थर्टी सिक्स का जो राइट आंसर है वो है गुणवाचक। तो फलदार वृक्ष ही झुकते हैं, तो यहाँ पर जो है गुण बता रहा है, गुणवाचक है। थर्टी सिक्स का राइट आंसर ऑप्शन बी है। थर्टी सेवन देखिए, मैं उस वंशीधर का भक्त हूँ। तो यहाँ पर आपको बताना है जो वंशीधर है ये क्या है, कौन सा समास है। तो वंशीधर क्या होगा, जो आपका जैसे बांसुरी जो बंसी होता है उसको बजाता है तो वो श्री कृष्ण, ठीक है, श्री कृष्ण की फोटो भी देखी होगी। तो ये आपका जो है बहुव्रीहि है, ठीक है, दूस कोई किसी तीसरे की तरह जो है ये संकेत कर रहा है। तो ये क्या हो गया आपका यहाँ बहुव्रीहि हो गया। थर्टी सेवन का राइट आंसर ऑप्शन ए है। थर्टी एट देखिए, सफल होना है तो कुछ काम करो, यों कागजी डैश रिक्त स्थान की पूर्ति उचित मुहावरे से करें। तो सफल होना है तो कुछ काम करो, यूँ कागजी घोड़े ना दौड़ाओ, ठीक है, ये आपका मुहावरा है। सफल होना है तो कुछ काम करो, यूँ कागजी घोड़े ना दौड़ाओ। थर्टी एट का राइट आंसर ऑप्शन सी है। थर्टी नाइन देखते हैं, यह शीला सा वक्ष ये चट्टान सी मेरी भुजाएँ, इस काव्य में पंक्ति में जो है उपमेय क्या है? तो यहाँ पर क्या होगा, वक्ष होगा, ठीक है, वक्ष होगा, वक्ष मतलब छाती, ठीक है, शीला सा वक्ष या चट्टान सी मेरी भुजाएँ, तो यहाँ पर आपको उपमेय बताना है, तो वक्ष। थर्टी नाइन का राइट आंसर ऑप्शन बी है। फोर्टी देखते हैं, इस महानगर के लोग बड़े गतिशील है, इस वाक्य में प्रयुक्त के प्रसर्ग कारक के किस भेद के अंतर्गत है? तो इस महानगर के लोग बड़े गतिशील है, तो यहाँ पर क्या होगा, फोर्टी का राइट आंसर क्या होगा, फोर्टी का संबंध आएगा, ठीक है, के का आपको बताना है प्रयुक्त के प्रसर्ग कारक के किस भेद का अंतर्गत है, तो यहाँ पर जो है संबंध होगा। फोर्टी का राइट आंसर ऑप्शन सी है। चलिए इंग्लिश देखते हैं, इंग्लिश के भी यहाँ पर जो है दस क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं। Choose the right option to fill in the blanks, तो यहाँ पर आपको जो है राइट बताना है, फिल इन द ब्लैंक्स दे रखे हैं। They found some respite to watch a movie, तो यहाँ पर क्या आएगा, फोर्टी वन का जो राइट आंसर ऑप्शन बी है, ठीक है। Having completed the day's work they found some respite to watch a movie.
42 है चूज द करेक्ट सेंटेंस। अब यहाँ पर जो है करेक्ट सेंटेंस बताना है, they have been honoured for helping an elderly couple. तो यहाँ पर जो है आपका 42 का फर्स्ट दे रखा है यही ठीक है, ठीक है, they have been honoured for helping an elderly couple. 43 देखते हैं, यहाँ पर दो है choose the correct indirect form of the following. तो इनडायरेक्ट वॉइस भी आपको पूछा जा रहा है, पैसिव वॉइस भी पूछा जा रहा है, यहाँ से जो है हर बार एग्जाम में क्वेश्चन आ रहा है। तो यहाँ पर देखिए Mohin said to his sister could you explain the matter to me. तो आपको इनडायरेक्ट बताना है, इनडायरेक्ट में क्या होगा। तो 43 का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी है, Mohin told his sister to explain the matter to him later. 43 का राइट आंसर ऑप्शन डी है। नेक्स्ट देखिए, अब यहाँ देखिए पैसिव वॉइस का देखा, choose the correct passive voice of the following. The treasurer is sending us the previous reports. तो 44 का राइट आंसर क्या है, 44 का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी है, the previous reports are being sent to us by the treasurer. तो 44 का राइट आंसर ऑप्शन बी है। कभी भी आईएनजी वाला आपका है तो बीइंग यहाँ पर यूज होता ही होता है। 45 देखिए, choose the correct option to fill in the blanks. अब यहाँ पर जो है आपको fill in the blanks put करना है, ये इजी है, ठीक है। The dash of the second monarch was best period. तो राइन, ठीक है, रा, राइन यहाँ पर होगा। राइन क्या होता है, राइन से मतलब क्या होता है, जैसे राज करना, ठीक है, राज करना जैसे शासन करना, ठीक है। The reign of the second monarch was the best period. तो 45 का राइट आंसर ऑप्शन सी है। तो ये इजी था, इसको कर सकते हैं। An unabashed person is the one who, अब यहाँ पर आपको कंप्लीट करना है, तो क्या है, does not worry about any embarrassment, ठीक है। अनबैश्ड पर्सन क्या होगा, जो किसी एम्बेरसमेंट के बारे में वरी नहीं करता। तो 46 का राइट आंसर ऑप्शन बी है। 47 देखिए, choose the option that can replace the underline segment. तो यहाँ पर देखिए कौन सा जो है इसको चेंज कर सकता है। Having made several unsuccessful efforts to fix the issue we decided to call it a day. To call it the day मतलब खत्म करना, ठीक है, कि हाँ इतने सारे अनसक्सेसफुल अटेम्प्ट्स के उस इशू को फिक्स करने के बाद नहीं हो रहा तो खत्म करोगे। हाँ, तो यहाँ पर क्या आएगा, इसको चेंज करेंगे to stop that work for the rest of the day. तो 47 का राइट आंसर ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। 48 देखिए, अब इसको आपको जो है अरेंज करना है, ठीक है, अरेंज करना है तो आपको सेंटेंस बनाना है पूरा कि हाँ कैसे बनेगा। तो देखिए पहले क्या आना चाहिए, यहाँ पर आना चाहिए ध्रुव एम्बार्क्ड ऑन, ठीक है, Dhruv embarked on an exploration to trip, ठीक है, ट्रिप टू, और फिर आपके यहाँ पर थर्ड आएगा Kanpur where he encountered, where he encountered a different side of the city which offered him a unique experience. तो यहाँ पर आपका जो है ये आएगा R P S Q T, ठीक है, क्या बना, Dhruv embarked on an exploration trip to Kanpur where he encountered a different side of the city which offered him a unique experience. तो 48 का राइट आंसर ऑप्शन डी है। 49 देखते हैं, choose the correct option to fill in the blanks. अब यहाँ पर जो है फिल इन द ब्लैंक्स आपको डालना है। Sudha is brilliant in physics, if she works hard she dash the entrance exam, she will get through the entrance exam. तो 49 का क्या होगा, 49 का जो है ऑप्शन ए होगा। 50 देखते हैं, choose the option that indicates the antonym, ठीक है, एंटोनिम बताना है। अब इस सेंटेंस को पढ़ोगे थोड़ा आपको मीनिंग समझ आएगा। जैसे I detest being called lazy, ठीक है, I detest being called lazy. अगर मुझे कोई लेजी बोल रहा है तो मैं उसको जैसे हेट कर रहा हूँ कि हाँ नहीं ये आप मेरे को गलत बोल रहे हो, मतलब आप मेरे को लेजी नहीं बोल सकते। तो डिटेस्ट का क्या हो गया, अपोजिट क्या होना चाहिए, एडमायर, कि हाँ उसको आप सराहना करने उसके कि हाँ काम अच्छा कर रहा है, तो उस वजह से ये क्या होगा, एडमायर होगा। डिटेस्ट का एंटोनिम अपोजिट बताना है तो वो एडमायर हो जाएगा। 50 का राइट आंसर ऑप्शन सी है। तो आप देख सकते हो जो है पूरा पेपर आपके साथ डिस्कस किया। काफ़ी जो है डिफिकल्ट पेपर जो है ये बना रहे हैं। तो अगर आप हमसे ऑनलाइन कोचिंग भी लेना चाहते हो तो HPPSC, HPRC दोनों की जो है हम यहाँ पर बैचेस स्टार्ट कर रहे हैं। और यहाँ पर टाइमिंग सात से नौ मॉर्निंग है, शाम को साढ़े पाँच से साढ़े आठ है। सभी सब्जेक्ट की लाइव क्लासेस हो रही है, हिंदी, इंग्लिश, हिमाचल जीके हो गया, इंडियन जीके में history, geography, polity, current affair, study material सब आपको प्रोवाइड किया जा रहा है, previous year paper, test series. तो किसी ने भी जो है ऑनलाइन कोचिंग लेनी होगी हमसे, चाहे हिमाचल की किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहा है, बस इस नंबर पर WhatsApp करना seven zero one eight one eight six five six one पे आपको जो है कंप्लीट डिटेल्स मिल जाएगी। बाकी चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, अभी और भी जो है आगे आपके लिए वीडियोस आती रहेगी। जैसे जैसे एग्जाम होते जाएंगे आपको जो है हमारे चैनल में पीडीएफ्स मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में आपको पीडीएफ भी दे देता हूँ, बाकी वीडियो में आंसर भी डिस्कस करता हूँ ताकि आप अपनी तैयारी को और बच्चों से बेहतर बना सकें। तो चैनल को सब्सक्राइब करना, लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहेगी। नीचे हमारे टेलीग्राम का चैनल का लिंक है, उसमें भी चौबीस हज़ार बच्चे जुड़ रखे हैं, तो उसे भी ज्वाइन कर लेना। वहाँ पर जो है फ्री स्टडी मटेरियल और आपको एग्जाम अपडेट्स में टाइम टू टाइम देता रहता हूँ। बाकी इस वीडियो को इतना रखते हैं, आपसे अगली क्लास में लूँगा, तब तक के लिए शब्बा खैर, thank you.